Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों BRICS मेंबरशिप के अंदर एक बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। BRICS, जैसा कि आप सबको पता होगा, पांच देशों का समूह है, that is Brazil, Russia, India, China and South Africa. लेकिन अब इसके अंदर छह और देश को जोड़ दिया गया है, छह और देशों को मेंबरशिप दी जाएगी। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें यह है कि भारत नहीं चाहता था कि और देशों को मेंबरशिप दी जाए। यहां पर जो चाइना है उसकी काफी कोशिश थी कि उनके जो करीबी देश हैं उनको इसके अंदर इंक्लूड किया जाए, लेकिन आप देख सकते हैं यहां पर जो खबर आई है, emerging markets group BRICS invite six new members including Saudi Arabia and Iran. तो इसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, क्या हो रहा है, चाइना की क्या कूटनीति है, भारत ने क्या बोला था, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एक ऐसा कोर्स चाहते थे जहां पर प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी कराई जाए, तो ये बैच कल से ही स्टार्ट हुआ है। अभी ओरिएंटेशन क्लास हुए हैं, आपके पास अभी भी मौका है कि तीनों लाइव बैच आए, कोई भी आप लेना चाहो, प्योर इंग्लिश में, प्योर हिंदी, इंग्लिश। हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और इन बैचेस के अंदर आप एनरोल कर पाओगे। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेंड करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं वो आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, पांच देश, जैसा कि आप सबको पता है, Brazil, Russia, India, China and South Africa, ये ऑलरेडी BRICS का पार्ट थे 2010 से अगर आप देखोगे, क्योंकि 2010 में साउथ अफ्रीका को भी ऐड किया गया था और इसकी वजह से ये बन गया था BRICS. लेकिन अब छह और देशों को इन यहां पर मेंबरशिप दी जा रही है। तो क्वेश्चन ये भी आएगा कि आखिरकार क्या इसका जो नाम है BRICS वो बदला जाएगा, क्योंकि जो देश हैं उनके इनिशियल लेटर से ही ये पूरा नाम बना है BRICS. अब क्या इसमें और लेटर्स जोड़े जाएंगे, क्या नाम होगा इसका, अभी ये तय नहीं किया गया है। लेकिन यहां पर जो छह मेंबर्स हैं, छह नए मेंबर्स हैं, उनके नाम आप देख सकते हो। इनफैक्ट मैप से भी आपको दिखाना चाहूंगा कि ये कहां कहां पर है। सबसे पहला अर्जेंटीना। अर्जेंटीना आपको पता है साउथ अमेरिका के अंदर ये वाला जो देश है अर्जेंटीना, यहां पर आप देख सकते हैं साउथ अमेरिका में ये काफी बड़ा देश है, इंपॉर्टेंट देश है भारत के पर्सपेक्टिव से भी। फिर दूसरा ईरान। ईरान यहां पर आप सबको पता ही है कि मिडिल ईस्ट में यहां पर आपको देखने को मिलेगा, ये रहा आपका ईरान। इसके अलावा यूएई हो गया, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, छोटा सा यहां पर सेवन एमिरेट्स से मिलकर बनता है, Saudi Arabia के साथ इसके बॉर्डर्स जुड़ते हैं। फिर इसके अलावा Saudi Arabia को भी इंक्लूड किया गया है और Ethiopia and Egypt, again Africa के अंदर आपको मिलेगा। ये जो आप देश देख रहे हो यहां पर अफ्रीका में इथियोपिया, अब यहां पर ऑलरेडी वॉर वगैरह चल रही है, प्रॉब्लम्स हैं, इस देश को भी इंक्लूड किया गया है। और ऊपर आपको पता है मेडिटेरेनियन सी से जुड़ा हुआ ये जो इजिप्ट है इसको भी यहां पर शामिल किया गया है। तो ये टोटल छह देश हैं, that is middle east में ये आपके तीन देश हो गए, दो देश अफ्रीका के हो गए और एक देश हो गया आपका साउथ अमेरिका का। ये टोटल छह देशों को मेंबरशिप दी जा रही है। अब मुझे नहीं पता कि लास्ट टाइम कब ऐसा हुआ था कि कौन से ऑर्गेनाइजेशन में, मतलब आप सोच के देखिए यहां पर जो टोटल मेंबर्स अभी प्रेजेंट में हैं उनकी संख्या 5 है और यहां पर उससे ज्यादा मेंबरशिप दी जा रही है। तो किस तरह से चीजें टर्न आउट होंगी नहीं होंगी ये आगे चलकर पता चलेगा। लेकिन इसके बारे में आप देख सकते हो जो साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट हैं सिरिल रामफोसा, उन्होंने यहां पर अपने एड्रेस में इसका अनाउंसमेंट किया। आज ही अनाउंसमेंट किया गया है क्योंकि आपको पता है जो फिफ्टींथ समिट है BRICS का वो जोहान्सबर्ग में चल रहा है। ये आपको पता होगा, ये साउथ अफ्रीका के अंदर जोहान्सबर्ग में फिफ्टीन समिट चल रहा है और इसी में साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट ने अनाउंस किया। और साथ ही साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि कल ही यहां पर रॉयटर्स की भी खबर आई थी और बताया जा रहा था कि हो सकता है कि इसके अंदर और मेंबर्स को इंक्लूड किया जाए। देखिए इसके बारे में आपको और बताऊंगा कि भारत और चाइना का क्या कहना है, लेकिन BRICS के बारे में जल्दी से एक बार देख लीजिए। 5 देश आपने देख ही लिया। 2001 में पहली बार इसका नाम जो है वो कॉइन किया गया था जिम ओ'नील के द्वारा, जो कि चेयरमैन थे गोल्डमैन सैक्स के। और फाइनली यहां पर जो पहला समिट है आप देख सकते हैं पहले 4 देश हुआ करते थे ब्रिक, ये हुआ था 2009 में रशिया के अंदर पहला समिट हुआ था। फिर 2010 में साउथ अफ्रीका को इंक्लूड किया गया और ये बन गया BRICS. और इसके बाद से आप देखोगे तो अभी तक किसी भी मेंबर्स को इंक्लूड नहीं किया गया है। ये एक प्रकार का economic and political regional organisation है, ये ध्यान रखना है। इसके अंदर जो 5 ऑफिशियल लैंग्वेज है इनके भी नाम आप देख सकते हो, पोर्चुगीज, रशियन, हिंदी, मैन-, मैंडरिन जो कि चाइना वाला है और इंग्लिश। अब BRICS का अगर आप देखोगे तो काफी ज्यादा महत्व है। इसका मेन कारण यह है कि ये सिर्फ 5 देश अकेले मिलकर 30% एरिया कवर करते हैं दुनिया का। इसके अलावा जीडीपी की बात करें तो दुनिया की 20 टू 23% जीडीपी ये अकेले 5 देश कवर करते हैं। और इसका पूरा आबादी की बात करें पॉपुलेशन के मामले में दुनिया की 41% आबादी आपको इन BRICS देशों में देखने को मिलेगी। जाहिर सी बात है यहां पर और भी देश जैसे अर्जेंटीना, नाइजीरिया, सॉरी नाइजीरिया नहीं, इथियोपिया और इजिप्ट, और साथ ही साथ सऊदी अरब हो गया, यूएई हो गया और ईरान हो गया। इन देशों से मिल, मिल, जब ये मिलेगा तो ऑब्वियस सी बात है कि ये जो संख्या है वो आपको और बढ़ते हुए देखने को मिलेगी। और जैसा कि मैं आपको बता रहा था ये फिफ्टीन समिट चल रहा है वो इस समय साउथ अफ्रीका के अंदर है। अब देखिए इस बार का जो थीम है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसका थीम याद रखिएगा फिफ्टीन समिट का, वो है partnership for mutually accelerated growth, sustainable development and inclusive multilateralism. और ये समिट अनाउंस करने के पहले ही अगर आप देखोगे तो यहां पर कयास लगाए जा रहे थे, बोला जा रहा था कि क्या मैं और मेंबर्स को इंक्लूड करना चाहिए कि नहीं, क्योंकि यहां पर मैं आपको बता दूं 20 और ऐसे देश हैं, 20 से ज्यादा ऐसे देश हैं जो कि यहां पर लगातार अप्लाई कर रहे थे, कह रहे थे कि हम चाहते हैं कि इसके अंदर हमें भी इंक्लूड किया जाए, लेकिन अभी के लिए 6 देशों को ही इंक्लूड किया गया। अब देखिए सिग्निफिकेंस क्या है इसका। सिग्निफिकेंस सबसे पहला तो यहां पर यह है कि इसकी वजह से आगे आने वाले समय में हो सकता है कि और देशों को इसके अंदर इंक्लूड किया जाएगा। 6 देश मिलने से अभी टोटल 11 देशों का ये मेंबर, मेंबर पूरा बन जाएगा, ये मेंबरशिप हो जाएगा और हो सकता है आगे चलकर और देशों को इंक्लूड किया जाए। तो जैसे जी ट्वेंटी है एक तरह से जो दुनिया की टॉप कंट्रीज हैं, 20 कंट्रीज हैं, वैसे ही हो सकता है कि BRICS भी एक तरह से यहां पर जो डेवलपिंग कंट्रीज का समूह है वो उसको रिप्रेजेंट करेगा, यहां पर अपने आप में एक काफी ज्यादा वेटेज रखने की कोशिश करेगा। इनफैक्ट आप देख सकते हो कि जो प्रेसिडेंट रामफोसा हैं साउथ अफ्रीका के, उन्होंने यहां पर इसका अनाउंसमेंट किया और पीएम मोदी को भी स्टेज पर बुलाया था। और यहां पर आपको पता है चंद्रयान 3 को लेकर कल से काफी सेलिब्रेशन हो रहा है, तो पीएम मोदी ने भी यहां पर, अ, मल्टीपोलर वर्ल्ड की बात की और कहा कि कैसे यहां पर जो स्पेस रिसर्च है वो पूरे दुनिया को फायदा दे सकता है। खैर, इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको यह भी बता दूं कि चाइना बहुत ज्यादा पुश कर रहा था कि पाकिस्तान को भी मेंबरशिप दी जाए, लेकिन ऑब्वियस सी बात है भारत इसके अगेंस्ट ही जाएगा। भारत यहां पर सपोर्ट नहीं किया क्योंकि भारत नहीं चाहता था कि अगेन यहां पर पाकिस्तान और चाइना का एक गुट बन जाए और वो भारत के खिलाफ ही यहां पर काम करते रहें। तो चाइना के द्वारा बहुत कोशिश की गई है यहां पर कि पाकिस्तान को भी मेंबरशिप मिले, लेकिन यहां पर अभी के लिए पाकिस्तान को मेंबरशिप नहीं मिली है। लेकिन रियल क्वेश्चन यह है कि आखिरकार चाइना इसका एक्सपेंशन क्यों चाहता था, चाइना क्यों चाहता था कि और ज्यादा देशों को इसके अंदर इंक्लूड किया जाए। देखो, इसका सिंपल कारण यह है कि चाइना चाहता है कि ये जो पूरा समूह है ना BRICS देशों का, इसमें ज्यादा से ज्यादा अगर चाइना के मित्र देश होंगे, जैसे कि सऊदी अरब को लेकर काफी अड़ा हुआ था, चाइना चाहता था कि सऊदी अरब इस समय इसको इंक्लूड किया जाए। अब आपको पता ही है कि सऊदी अरब और यूएस के बीच में ऑलरेडी काफी ज्यादा टेंशन चल रहा है, रिलेशंस बहुत खराब हो गए हैं। तो सऊदी एक तरह से यहां पर डायरेक्टली पार्टनरशिप कर चुका है चाइना के साथ। चाइना अपना मैक्सिमम बहुत सारा जो ऑयल वगैरह है वो सब कुछ सऊदी अरब से मंगाने लग गया है। तो सऊदी अरब पहले यूएस के ऊपर जो निर्भर रहता था, अब यहां पर वो चाइना के ऊपर धीरे-धीरे निर्भर होने लग गया है और इसीलिए चाइना चाहता था कि सऊदी अरब को भी इसके अंदर इंक्लूड किया जाए। वैसे मैं बता दूं, भारत ने इसको क्लियरली मना किया था। भारत का कहना था कि नहीं, हम नहीं चाहते यहां पर इस तरह से किसी भी देश को इंक्लूड किया जाए, क्योंकि हो सकता है आगे चलकर सऊदी अरब और चाइना यहां पर भारत के खिलाफ ही कोई ना कोई कदम ले सकते हैं, कुछ भी हो जाए, यू नेवर नो। और इसके साथ साथ चाइना की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है उन्होंने इस समिट के स्टार्ट होने से पहले ही यहां पर कह दिया था कि पिछले साल का जो समिट हुआ था उसमें हमने एक्सपेंशन की बात की थी, हमने ऑलरेडी कहा था कि इस बार के समिट में और मेंबर्स को इंक्लूड किया जाएगा, इसी की वजह से हम चाहते हैं कि यहां पर इंक्लूड किया जाए। खैर, अगर हम भारत के स्टैंड की बात करें तो भारत तो अगर आप देखोगे तो स्टार्टिंग से ही यहां पर मना कर रहा था। देखिए, भारत का बेसिकली यह कहना था कि अगर आप कोई मेंबरशिप ले रहे हो, अगर आप किसी दूसरे देश को इंक्लूड कर रहे हो, तो यहां पर एक फॉर्मल प्रोसेस होना चाहिए, एक तरीका होना चाहिए कि कौन से देश इसके अंदर इंक्लूड किए जा सकते हैं, किसको नहीं किए जा सकते। आ, जैसे कि भारत कह रहा था कि हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं, अब जैसे डेमोक्रेसीज कौन सी हैं, अर्जेंटीना हो गया, नाइजीरिया हो गया, यहां पर इलेक्शंस होते हैं, डेमोक्रेसी वहां पर है, तो भारत चाहता था कि इन देशों को इंक्लूड करने में कोई दिक्कत नहीं है। अब सऊदी अरब में तो डेमोक्रेसी है नहीं, आप सबको पता है, लेकिन चाइना लगातार सऊदी अरब को प्रमोट कर रहा था, तो इसी की वजह से भारत यहां पर खिलाफ था। भारत ऐसा नहीं है कि सिंपली हमने यह बोल दिया था कि हम किसी भी देश को इंक्लूड नहीं होने देंगे, ऐसा नहीं है। यहां पर अब आप देख सकते हो, जैसा मैं आपको बोल रहा था कि रशिया और चाइना सऊदी अरब के काफी करीब आ चुके हैं और एक प्रकार से जो क्राउन प्रिंस है सऊदी अरब के मोहम्मद, उनके साथ काफी अच्छी पार्टनरशिप है और चाइना इस समय टॉप ऑयल कस्टमर बन चुका है सऊदी अरब का। और इसी की वजह से भारत को चिंता है कि क्या यहां पर BRICS के अंदर जो सऊदी अरब है वो हमेशा चाइना और रशिया का ही साथ देंगे। और इनफैक्ट मैं आपको यह भी बता दूं कि बेलारूस, आपको पता होगा ना, रशिया के, के साथ सटा हुआ एक बॉर्डर देश है छोटा सा बेलारूस, लुकाशेंको इसके प्रेसिडेंट हैं, बहुत लंबे समय से बने हुए हैं, तानाशाह उनको बोला जाता है। तो बेलारूस भी लंबे समय से कोशिश कर रहा था कि BRICS की मेंबरशिप मिले, लेकिन भारत ने अपोज किया था और इसीलिए बेलारूस को यहां पर नहीं दिया गया। खैर क्या हुआ था कल, अगर आप देखोगे पीएम मोदी का जो बयान है ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त को, तब यहां पर उन्होंने इसके बारे में इंडिकेशन दिया था, तो कहा कि चलिए हम इसको कर सकते हैं, मतलब कि अगर एक्सपेंशन करना ही है, क्योंकि चाइना बहुत ज्यादा यहां पर लगा, लगा प्रयास कर रहा था कि एक्सपेंशन होना चाहिए। तो इसी की वजह से कल पीएम मोदी ने भी इसके बारे में कुछ अनाउंसमेंट किया था कि चलो अगर एक्सपेंड करना है तो हम यहां पर कर सकते हैं, क्योंकि हम ग्लोबल साउथ के ऊपर फोकस कर रहे हैं। आपको पता है इस बार जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंटशिप भारत के पास है, तो उसमें भी भारत कोशिश कर रहा है कि जो ग्लोबल साउथ के कंट्रीज हैं, जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, उनको उनको हम ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करें। और जाने से पहले यहां पर एक और चीज मैं आपको बता दूं कि करेंसी को लेकर भी काफी बातचीत हो रही थी कि क्या एक BRICS का करेंसी होना चाहिए। ऑल्दो इस वाले समिट में अभी इसको लेकर कोई बड़ा अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, लेकिन भारत ने इसको भी अपोज किया था। भारत नहीं चाहता था कि यहां पर कोई भी कॉमन करेंसी हो, क्योंकि अगर आप देखोगे तो BRICS देश के अंदर ही जैसे भारत हो गया, रशिया हो गया, दोनों के बीच में पार्टनरशिप हो रही है। चाइना जो है वो साउथ अफ्रीका और ब्राजील के साथ पार्टनरशिप कर चुका है कि यहां पर वो लोकल करेंसीज में ट्रेड होगा। तो भारत को लगा कि इसका कॉमन करेंसी लाकर हम सिंपली यहां पर अपना टाइम वेस्ट करेंगे। ऑल्दो भारत कोशिश कर रहा है अपना खुद का जो रुपए है उसको और ज्यादा स्ट्रांग बनाया जाए। तो ये अभी लेटेस्ट खबर आई है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा इस वीडियो के अंदर। जाने से पहले एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो इस साल ग्लोबल बुद्धिस्ट समिट 2023 का कौन से शहर में होस्ट किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट, इसका राइट आंसर आप सबको पता है मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, कोई भी बैच लेना हो just use the code Ankit live. कल से ही हमारा तीनों बैच लाइव हुआ है, डोंट वरी, अभी आप चाहो तो एडमिशन ले सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।